नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। यह हमारा BARC UDC का ऑफिशियल पेपर है जो कि 21 फरवरी 2021 का हुआ पेपर है ये। तो इसी के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा को क्या कहा जाता है। हम यहाँ पे सिर्फ आपको आंसर बता रहे हैं, सॉल्व हमने किया है, आप उस पर विश्वास करके अपना आंसर की ज़रूर मिला लें। बाकी अगर कोई मिस्टेक होता है आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा को क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है विंग्स ऑफ फायर। तो यहाँ पर पहले का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दूसरा कह रहा है यहाँ पर किस देश को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष चुना गया है, तो जो है भारत। तो भारत को ही अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष चुना गया है। यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट होगा। तीसरा है कि भारत के उस प्रधानमंत्री का नाम बताएं जिन्होंने सबसे कम कार्यकाल के लिए सेवा की। देखिए जो सबसे कम कार्यकाल के लिए सेवा किया था वह अटल बिहारी वाजपेयी थे। चौथा क्वेश्चन है कि जनवरी 2020 में भारत के संचार उपग्रह जी सैट थर्टी को कहाँ से स्पेस पोर्ट से प्रक्षेपित किया गया था। तो देखिए जो उपग्रह था जनवरी 2020 में जी सैट थर्टी को फ्रेंच गुयाना से स्थापित किया गया था। तो यहाँ पर इसका फोर का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है कि भारत राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है, तो इकतीस अक्टूबर को भारत राष्ट्रीय एकता दिवस मनाता है। छठा क्वेश्चन है कि भारत के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने जून 2020 में एमएसएमई को सशक्त बनाने के लिए निम्न में से कौन सा प्रौद्योगिकी मंच का शुभारंभ किया था। ऑप्शन है चैंपियंस, तो यहाँ पर चैंपियंस से यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्स का ये आंसर करेक्ट होगा। सातवां क्वेश्चन कि दिसंबर 2019 में भारत के ध्रुवीय उपग्रह प्रमोचन वाहन डट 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 ने नौ वाणिज्यिक उपग्रहों के साथ सफलतापूर्वक RISAT two B R one को प्रक्षेपित किया। तो ये था P S L V C forty eight. यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है आठवां क्वेश्चन यहाँ पर किस भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस राज्य के तीन रेलवे स्टेशन पर स्वचालित प्रकाश व्यवस्था स्थापित की है। तो ये है इसका करेक्ट आंसर मध्य प्रदेश, यहाँ पर ये आंसर करेक्ट होगा। नौवां की एवरेस्ट माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी, तो ये थी बछेंद्री पाल। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट होगा। अब यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है किस भारतीय खेल व्यक्तित्व को 2020 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो जो रानी रामपाल थे इन्हीं को सम्मानित किया गया था। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को किस पशु के लिए विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने की सूचना दी है, तो जिसे प्रदान करने की सूचना दी गई थी वह था गाय। तो ग्यारह का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा।
बारह नंबर क्वेश्चन है कि 1999 में कारगिल युद्ध जो हुआ था उस ऑपरेशन में जो भारत ने नाम दिया था उसका क्या नाम था? तो ये उसका नाम था ऑपरेशन विजय। तो बारह का सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि उस्ताद अमजद अली खान को निम्न में से किस वाद्य यंत्र के उस्ताद के रूप में जाना जाता है? तो वह था हमारा सरोद, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि 2019 में मद्रास उच्च न्यायालय ने केंद्र से निम्नलिखित चीनी ऐप में से किस एक के डाउनलोडिंग को रोक दिया था या रोकने के लिए मना किया था? तो वो था हमारा टिकटॉक। तो टिकटॉक यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि बोस्टन 2020 के तीसरे भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था? तो यह सम्मानित किए गए थे ओम पुरी को। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, ओम पुरी। सोलह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 23 मार्च 1931 को भगत सिंह और राजगुरु के साथ किसी अन्य तीसरे व्यक्ति को फांसी दी गई थी, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था सुखदेव थापर। तो यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा सोलह का। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिष्ठित उपन्यास मालगुड़ी डेज किसके द्वारा लिखा गया है? तो जो मालगुड़ी डेज है इसे लिखा गया था अनीता सॉरी आर के नारायण के द्वारा। मालगुड़ी डेज आर के नारायण है। तो सत्रह का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, आर के नारायण। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, को विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा शुरू की गई योजना का नाम बताएं जो 2020 में लागू किया गया था। तो वो था एस ई आर बी शक्ति। तो अट्ठारह का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, S E R B Shakti. उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष फरवरी में आयोजित होने वाली सबसे बड़े बहुसांस्कृतिक उत्सव, और ये ढंग से दिख नहीं रहा है जिन्होंने ये भेजा है, लेकिन फिर भी इसे आप लोग समझ जाइए, के रूप में किस शहर में प्रसिद्ध काला घोड़ा महोत्सव मनाया जाता है? देखिए ये जो काला घोड़ा महोत्सव मनाया जाता है यह मुंबई में मनाया जाता है। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, मुंबई। बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था? तो 1975 में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में बहती है? तो देखिए जो बंगाल की खाड़ी में जाती है वह रहता है गंगा नदी। तो यहाँ पर इक्कीस का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। बाईस नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य को स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय वर्ग के अंतर्गत स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 के लिए प्रथम स्थान हासिल किया है? तो ये जो प्रथम स्थान मिला था यह गुजरात को मिला था। तो यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि बी एस आई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जो बी एस आई का मुख्यालय है यह पड़ता है आपका कोलकाता में। तो कोलकाता यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में गलत संख्याओं को ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसमें जो गलत संख्या है वो है आपका आठ और बाईस। तो यहाँ पर चौबीस का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसका यहाँ पर सब अब हम आगे आपको आंसर बताएंगे, आप लोग उसे ज़रूर मिला लीजिएगा। यहाँ पर सॉल्व नहीं किया जा रहा है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, इसे आप लोग पढ़ लीजिएगा, बट इसका जो आंसर आएगा वह आएगा आपका डी नंबर का क्वेश्चन आएगा, यहाँ पर डी ऑप्शन आएगा, क्यू ई आर आएगा। तो इसे आप लोग जरूर देख लीजिएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, उन तरीकों की संख्या ज्ञात करें जिसमें रीडिंग के अक्षरों को ऐसे व्यक्तित्व व्यवस्थित किया जा सकता है कि स्वर हमेशा एक साथ आते हैं। तो जिसमें स्वर हमेशा एक साथ आते हैं वो रहता है सात सौ बीस। यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा सात सौ बीस। सत्ताईस नंबर कह रहा है कि लुप्त अक्षर या संख्या को चुनते हुए श्रृंखला को पूरा करें। तो यहाँ पर देखिए एक एक को छोड़कर किया गया है, यहाँ पर देखिए कुछ भी नहीं है, तो J K L M N O P Q R S T है। तो एक बार यहाँ पर कुछ गैप नहीं किया गया, फिर एक का गैप किया गया है, फिर यहाँ पर दो का गैप किया गया है, ऐसे करके फिर यहाँ पर तीन का गैप किया गया है। तो इसके जगह पर आपका एम आ जाएगा, तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा एम। इसके बाद है अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन कि इस संख्या को हल करना है। तो देखिए ये जो संख्या है इसे जब आप लोग हल करेंगे तो ये आपका इक्कीस सौ संतानवे आएगा, ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट होगा। इसके बाद ट्वेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन है, उन्नीस सौ एक से दो हज़ार तक कितने वर्षों में उनतीस फरवरी दिनांक नहीं आई। तो ये जो दिनांक नहीं आया है वह पचहत्तर नहीं आया है, तो ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट होगा। तीस नंबर क्वेश्चन है कि एक सौ साठ किलोमीटर की यात्रा में एक ट्रेन एक सौ बीस किलोमीटर की दूरी को अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और शेष दूरी को चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की दूरी तय करती है। पूरी यात्रा का के लिए ट्रेन की औसत चाल क्या होगी? तो इसकी जो औसत चाल आएगी वह आएगा चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, समर छः घंटे में छः सौ पेज पढ़ सकता है, जबकि समर और प्रीति एक साथ चालीस घंटे में पाँच हज़ार पेज पढ़ सकते हैं। प्रीति कितने समय में या कितने घंटे में पाँच सौ पृष्ठ पढ़ेगी? तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा पंद्रह। पंद्रह यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमने ये सब सब कुछ सॉल्व किया है, आप उसे देख लें, क्योंकि अगर यहाँ पे सोल्यूशन करेंगे तो यहाँ पे ज़्यादा समय लगेगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, एक माँ के तीन बेटे हैं और वे तीन साल के अंतराल पर पैदा हुए हैं। तीनों बेटों को कुल आयु जो है चौबीस वर्ष है। सबसे छोटे बेटे की उम्र बताना है, तो जो सबसे छोटे बेटे की उम्र आएगी वह आपका पाँच वर्ष आएगा। तो यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, एक दूर दराज के गांव में जनसंख्या तीन हज़ार है। अगले साल अगर पुरुषों की संख्या में दस परसेंट की वृद्धि हुई है और निवल जनसंख्या तैंतीस सौ हो गई है, तब महिला जनसंख्या में कितने परसेंट की वृद्धि हुई है? ये तो पहले पुरुषों की संख्या सोलह सौ थी। तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वह आएगा तैंतीस का बी आंसर आ जाएगा, यानी कि दस।
अब है हमारा चौंतीस नंबर का क्वेश्चन कि एक्स अनुपात वाई इक्वल टू पाँच अनुपात दो है, तब eight x plus nine y अनुपात है eight x plus two y का मान बताना है। तो इसका जब एक्स और वाई का मान पाँच और दो हम लोग पुट करेंगे तो यहाँ पर इसका चौंतीस का सी आंसर करेक्ट आ जाएगा, twenty nine ratio twenty two, option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, मोहन बाबू अपने दोस्त मुनिराजू से आठ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से तीन हज़ार रुपये की धनराशि लेते हैं, आठ महीने के लिए उसे कितना साधारण ब्याज देना होगा? तो ये जो साधारण ब्याज देना पड़ेगा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा एक सौ साठ रुपये। तो पैंतीस का यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कि दो दर्जी यक्स और वाई को उनके नियोक्ताओं द्वारा प्रति सप्ताह छः सौ साठ रुपये का भुगतान किया जाता है। यदि यक्स को वाई को दी गई राशि का एक सौ बीस प्रतिशत भुगतान किया जाता है तो वाई को प्रति सप्ताह कितना भुगतान किया जाता है? तो ये भुगतान किया जाता है तीन सौ रुपये। यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद है सैंतीस नंबर का क्वेश्चन, यक्स से दस प्रतिशत कम से दस प्रतिशत अधिक दस यक्स का क्या प्रतिशत है? तो ये जो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा वह सैंतीस का ए आंसर आएगा नौ दशमलव नौ प्रतिशत। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, बैग यक्स वाई में गेंदों की संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है। पाँच गेंदों को बैग वाई से लिया जाता है और उन्हें बैग यक्स में गिरा दिया जाता है। अब प्रत्येक बैग में गेंदों की संख्या बराबर है, प्रत्येक बैग में गेंदों की संख्या कितनी आएगी? तो प्रत्येक बैग में गेंदों की संख्या आएगी पच्चीस, यानी कि ट्वेंटी फाइव यहाँ पर करेक्ट होगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, छः दशमलव तीन किलोग्राम का कितना प्रतिशत नौ ग्राम होगा? तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव एक चार प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर है कि एक ग्राहक दो हज़ार रुपये मूल्य के टैग वाले एक लैपटॉप थैले को एक सेल में खरीदता है, जहाँ टैग मूल्य पर तीस प्रतिशत की छूट प्रस्तावित की जा रही थी। ग्राहक को दस प्रतिशत अतिरिक्त छूट प्रदान की जाती है। ग्राहक द्वारा भुगतान की गई अंतिम राशि क्या है? तो अंतिम जो राशि आएगी वह आएगा बारह सौ साठ रुपये। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संख्या छः से विभाज्य है? तो देखिए जो छः से विभाज्य है वह संख्या है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस बहत्तर चौवन बासठ। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि इस समीकरण को हल करना है, तो इस समीकरण को जब आप हल करेंगे तो इसका माइनस थ्री करेक्ट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आएगा। तिरालीस नंबर क्वेश्चन है, आठ व्यंजनों और चार स्वरों में से तीन व्यंजन और दो स्वरों वाले कितने शब्द बनाए जा सकते हैं? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा चालीस तीन सौ बीस, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा चालीस हज़ार तीन सौ बीस। तिरालीस का बी आंसर यहाँ सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा फोर्टी थ्री का। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि x minus two y equal to zero और three x plus four y minus twenty equal to zero है, तो रेखीय समीकरणों के युग्म के लिए हलों की संख्या ज्ञात करना है। तो इसके लिए जो संख्या आएगा वह वन आएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा चौवालीस का। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि ये जो संख्या इसका औसत क्या आएगा, तो इसका जो औसत आएगा वह आपका सेवेंटी एट आएगा। और इसके बाद छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि यह डी इक्वल टू फोर है तो कवर इक्वल टू तिरसठ है तो बेसिस इक्वल टू क्या आएगा? तो ये आपका आंसर आएगा फिफ्टी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, नीचे दी गई श्रृंखला अक्षरों एवं संख्याओं का अनुक्रम प्रयोग करती है, गलत संयोजन पहचाने। तो इसमें देखिए जो गलत संयोजन है यह आपका आता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तीसरा वाला आपका गलत संयोजन है। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं सब जगह आर आर है बट तीसरे वाले में यहाँ पर पी दिया गया है, नीचे यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद है अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन कि नीचे चार पतों में से नीचे पते के ठीक समान कौन से एक नहीं है। तो जो नहीं है आप देख सकते हैं सब कुछ सेम है, लेकिन यहाँ पर जो बावन तेईस के जगह बावन जीरो तीन के जगह पर पचास तेईस दे दिया है, तो यहाँ पर यही चीज़ भिन्न है। बाकी देखेंगे तीनों सब कुछ सेम है चारों, तो यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर पचास तेईस दिया है, बाकी सब जगह बावन जीरो तीन है, बावन जीरो तीन है सब जगह। तो यहाँ पर इसका जो होगा अड़तालीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, अड़तालीस का बी ऑप्शन यहाँ पे दूसरा सही हो जाएगा। अब है उनचास नंबर का क्वेश्चन कि दस पुरुष सोलह दिनों में एक काम को पूरा करते हैं, उसी काम को करने में आठ पुरुषों को कितना समय लगेगा? तो ये जो समय लगेगा यह लगेगा बीस दिन का। पचास नंबर क्वेश्चन है, पाँच सौ रुपये की निकासी को इस रूप में दर्शाया जाता है। देखिए अगर आप पैसा जमा करेंगे तो अगर आपके अकाउंट में ऐड होता है तो उसे प्लस में किया जाता है, लेकिन जब आप उसे निकाल लेते हैं तो वह माइनस में आ जाता है। तो यहाँ पर बी इक्वल टू माइनस पाँच सौ होगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा माइनस पाँच सौ। अब इक्यावन नंबर का क्वेश्चन कि इस समीकरण को जो दिया गया है इसको हल करना है, तो इसे जब आप लोग हल करेंगे तो यह आपका ट्वेंटी फोर एक्स आएगा। बावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि लुप्त संख्या अक्षरों को चयन करते हुए बताइए। देखिए A B C A B C A B C का ये बनेगा, तो, तो जब इसे आप लोग सॉल्व करेंगे तो यह आपका सी ए बी सी सी आएगा, ऑप्शन नंबर ए आएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि नीचे दी गई श्रृंखलाओं में संख्याओं का अनुक्रम क्या है, गलत संयोजन आपको पहचानना है। तो इसमें जो गलत संयोजन दिया गया वह थर्टी टू दिया गया है। अब है फिफ्टी फोर नंबर का क्वेश्चन, छः गुणे दो माइनस दो गुणे दो प्लस तीन गुणे चार इक्वल टू सात सौ चौदह है, तो इसमें यक्स का मान क्या होगा? तो देखिए ये यक्स जो दिया यानी कि छः यक्स दो दिया है माइनस दो यक्स दो प्लस तीन एक्स चार दिया है इक्वल टू सात सौ चौदह है, तो कह रहा है यक्स का मान कितना आएगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग यक्स का मान वन पुट करेंगे तो आप देखेंगे कि ये यक्स का मान यानी कि छः सौ बारह माइनस दो सौ बारह प्लस तीन सौ चौदह, इनका जब सॉल्व करेंगे तो ये आपका सात सौ चौदह सात सौ चौदह बराबर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा चौवन का।
इसके बाद पचपन नंबर क्वेश्चन है कि एजुकेशन को इस तरह से लिखा जाता है तो टेंचर को कैसे लिखा जाएगा? तो देखिए जो इस प्रकार से जो टेंचर है इसको हम लोग ए वाला ऑप्शन सही करेंगे, यहाँ पर आएगा, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे जो आर है, आर इसमें जो क्या है कहीं पर भी नहीं दिया गया है, तो आर के जगह पर हम लोग जीरो यहाँ पर रखेंगे। छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए अगले अनुक्रम की कौन सी आएगी? यहाँ पर एक लाइन है, यहाँ पर दो लाइन है, यहाँ पर तीन लाइन, तो चौथी लाइन होगी, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। संतावन नंबर क्वेश्चन है कि ग्यारह सेंटीमीटर, नौ सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर आयामों के घना से उत्कीर्ण किए जाने वाले घन का अंतिम आयतन क्या होगा? तो इसका जो अंतिम आयतन होगा तो वह आपका आएगा फिफ्टी सेवन का डी आंसर आ जाएगा तीन सौ तिरालीस, सॉरी संतावन का यहाँ पर बी आंसर आएगा, क्योंकि ग्यारह नौ निन्यानवे हो जाएगा, निन्यानवे गुणे सात करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा नौ सौ तिरानवे, तो संतावन का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बी आंसर वहाँ पर सही होगा। फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन है, यदि एक घन के किनारों की लंबाई का योग एक सौ आठ सेंटीमीटर है तो एक घन की भुजा क्या होगी? तो देखिए इसकी एक घन की भुजा जो आएगी, देखिए ये एक सौ आठ टोटल लंबाई है और आपको पता होगा कि ये जो होता है किनारों की संख्या यह बारह होता है, जब इसे बारह से भाग देंगे तो बारह नौ एक सौ आठ आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं और हम उस मैसेज को संशोधन करके यहाँ पर हम लोग पिन कर देंगे कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, दोनों जगह आप लोग देख सकते हैं। फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, नौ दशमलव चार रुपये प्रति किलो चावल में दस दशमलव आठ रुपये प्रति किलो चावल को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण का मूल्य दस रुपये प्रति किलो हो जाए? तो फिफ्टी नाइन का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, चार अनुपात तीन। साठ नंबर क्वेश्चन है, यदि छत्तीस दशमलव छः और इसके बाद छः अनुपात यक्स है तो यक्स का मान क्या होगा? तो इसका जो यक्स का मान आएगा वह वन आएगा, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। अब है इकसठ नंबर का क्वेश्चन, दो सौ पंचानवे गुणे निन्यानवे का गुणनफल क्या होगा? तो इसका जो गुणनफल आएगा वह उनतीस बीस पाँच आएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बासठ नंबर क्वेश्चन है, एक संख्या रेखा पर जीरो से सात इकाई दाईं ओर स्थानांतरित करें और पुनः सात इकाइयों को दाईं ओर स्थानांतरित करें, इसे जीरो से आरंभ करके पाँच बार दोहराएं और ज्ञात करें कि आप कहाँ तक पहुँचे हैं। तो इसे जब आप लोग ज्ञात करेंगे तो यह आपका पैंतीस आ जाएगा, तो बासठ का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन, यदि यक्स का बीस प्रतिशत वाई के पचास प्रतिशत के बराबर है तो यक्स अनुपात वाई का मान क्या होगा? तो इसका जो मान आएगा यह पाँच अनुपात दो आएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा।
एक वृत्त की परिधि तथा किसके बीच का अनुपात पाई है? तो यहाँ पर कह रहा है किसके बीच का अनुपात पाई होगा। तो देखिए हमारा क्या होता है, वृत्त की परिधि होता है टू पाई आर, और कह रहा है कि किसके बीच का, तो यहाँ पर पाई लाना है, तो यानी कि टू are हमसे हम लोग अगर भाग दे दें तो ये हमारा कट के क्या आ जाएगा, पाई आ जाएगा, यानी कि टू are जो होता है ये हमारा व्यास कहलाता है। तो व्यास यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यास। तो टू पाई आर बटे व्यास यानी कि डी, यानी कि D equal to two R करेंगे तो टू are to are cut जाएगा तो आपका पाई आ जाएगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन, यदि three x plus x minus a का मान ग्यारह के बराबर है तो ए का मान क्या होना चाहिए जबकि एक्स इक्वल टू थ्री दिया गया है। तो पैंसठ का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा वन। दस बारह पंद्रह और बीस का लासा क्या होगा, तो इसका जो लासा आएगा वह आएगा साठ। छप्पन गुणे एक सौ पच्चीस का मान ज्ञात कीजिए तो छप्पन गुणे एक सौ पच्चीस जो है यह आएगा सात हज़ार। यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। निम्न आकृति में कितने त्रिकोण हैं, तो ये जो त्रिकोणों की संख्या दी गई है इसमें त्रिकोणों की संख्या आती है नौ, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि पाँच के पहले दस बहुगुणों का औसत क्या होगा, तो पाँच के पहले दस बहुगुणों का जो औसत आएगा वह आएगा ट्वेंटी एट। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, ये जो समीकरण है इसको सॉल्व करना था, तो जिस जब आप लोग इसे सॉल्व करते हैं तो यह छः सही दो बटा पाँच आता। इसके बाद यहाँ पे कह रहा है इकहत्तर नंबर क्वेश्चन कि अंडर रूट थ्री का पावर एन इक्वल टू इक्यासी है तो एन का मान कितना आएगा, तो एन का जो मान आएगा यहाँ पर वह आपका आठ आएगा, आठ यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि ए बी सी डी एक वर्ग जिसकी भुजा पाँच सेंटीमीटर है, त्रिकोण ए बी सी का क्षेत्रफल क्या आएगा, तो इसका जो क्षेत्रफल आएगा वह बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, तो इसका यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बहत्तर का डी। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि सात का पावर चार माइनस इक्यासी का मान कितना आएगा, तो इसका मान आएगा तेईस बीस, ऑप्शन नंबर डी। यह ज्ञात है कि एक निश्चित फल का पच्चीस प्रतिशत सड़ा हुआ है या सड़े हुए फलों की संख्या पैंतालीस है, तो फलों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर आएगा एक सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर डी। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, दो पासों को एक साथ लुढ़काया गया, प्राप्त होने वाला परिणाम एक विषम संख्या है, इसकी प्रायिकता क्या होगी, तो इसकी जो प्रायिकता होगी वह होगा एक बटा चार। इसके बाद छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि छः का पावर आठ भागा दो का पावर माइनस दो का भागफल किसके बराबर होगा, तो ये आएगा आपका छिहत्तर का ऑप्शन नंबर डी सिक्स पावर टेन आ जाएगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, यदि एक्स का पंद्रह प्रतिशत वाई के बीस परसेंट के समान है तो अब एक्स अनुपात वाई क्या होगा, तो यहाँ पर सतहत्तर का ही आंसर करेक्ट हो जाएगा चार अनुपात तीन। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, यदि ए का वेतन बी के वेतन से चौबीस प्रतिशत कम है तो बी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत अधिक है, तो यहाँ पर देखिए छः बटा उन्नीस आना चाहिए, बट यहाँ पर हंड्रेड और आना चाहिए था, लेकिन जो कि नहीं दिया गया है, तो छः बटा उन्नीस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठहत्तर का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, निम्न आकृति को बनाने के लिए न्यूनतम संख्या में कितनी सीधी रेखाओं का प्रयोग किया गया है? तो इस फिगर को बनाने के लिए न्यूनतम जो लाइन यूज किया गया है वह कम से कम है आपका नौ लाइन को यूज किया गया है सीधी रेखाओं को। N minus two plus four n equal to three n plus seven plus n का मान कितना आएगा? तो जब आप लोग इसे सॉल्व करेंगे तो यह आपका नाइन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, अस्सी का बी। अब इक्यासी नंबर क्वेश्चन कि पच्चीस का पावर माइनस एक बटा दो का मान कितना आएगा? तो इसका जो मान आएगा वह आएगा आपका जीरो पॉइंट टू आ जाएगा, इक्यासी का बी। इसके बाद है बयासी की पहली पांच अग्र संख्याओं का औसत क्या होगा? तो पहली पांच अग्र संख्याओं का जो औसत आएगा वह आप, ये क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है क्योंकि इसमें कोई भी मैच नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर पहली अग्र संख्याओं का औसत क्या है तो, तो एक दो तीन चार और पाँच को हम लोग जोड़ के फिर पाँच से भाग देंगे तो ये हमारा लगभग पाँच पाँच दस तीन पाँच पाँच दस तीन तेरह, सॉरी पाँच चार नौ, ये लगभग तीन आना चाहिए, जो कि ऐसा नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर ऐसा ये क्वेश्चन डाउट है, तो इसे आप लोग देख लीजिएगा। इंग्लिश क्या है हमें कोई भेजा नहीं है, वरना इंग्लिश में समझ में आ जाता है यहाँ पर कहना क्या चाह रहा है। तो इसे आप लोग बयासी नंबर आप इसे छोड़ दीजिए। तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि सरल भिन्न में लघुकृत कीजिए। तो इसमें जो लघुकृत करना है इसे जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो इसका यहाँ पर एक सही पाँच बटा बारह आंसर आएगा। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न प्रश्न श्रृंखला में एक पद गलत है, गलत श्रृंखला को बताना है। तो इसमें जो गलत श्रृंखला है वह आएगा आपका तीस वाला गलत है, इसके जगह पर ट्वेंटी नाइन होना चाहिए था, तब ये आपका सही हो जाता। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, तीस यहाँ पर करेक्ट होगा। पचासी नंबर क्वेश्चन है, यदि एक बटा पाँच अनुपात एक बटा यक्स बराबर एक बटा यक्स अनुपात एक बटा एक दशमलव दो पाँच, तो यक्स का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर जब यक्स का मान ज्ञात करेंगे तो ये हमारा पचासी का सी आंसर आ जाएगा दो दशमलव पाँच। फिर छियासी नंबर क्वेश्चन है कि आपको इस समीकरण को हल करना है। जब आप इस समीकरण को हल करेंगे तो छियासी का ए आंसर आ जाएगा माइनस एक सौ बीस। सतासी नंबर क्वेश्चन है, यदि x plus one by x equal to आठ है तो x square plus one by x square का मान कितना होगा? तो इसका जो मान आएगा वह आएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सिक्सटी टू आ जाएगा। एट्टी सेवन का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा मैथ, रीजनिंग और जीके जीएस करंट अफेयर जो भी था ख़त्म हो गया है। बाकी इंग्लिश अभी हम सॉल्व नहीं कर पाए हैं क्योंकि इंग्लिश हमें उतना ज़्यादा आता नहीं है हाई लेवल का, तो इसे हम जल्द ही किसी न किसी से सॉल्व करा के फिर इसके बाद हम अलग से वीडियो बना के डाल देंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और जो भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जिन्होंने इस पीडीएफ को भेजा है उनको बहुत बहुत thank. यही हैं वो सत्येंद्र कुमार जिन्होंने हमें पीडीएफ भेजा, इनको इस भाई thanks कहना चाहते हैं आपको, जो आपने हमें एक बार पीडीएफ भेजा, इसके बाद आपने दोबारा पीडीएफ भेजा अच्छे क्वालिटी में, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.